Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन Defence Research and Development Organization की न्यू Recruitment Notification के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है DRDO में, ये आपके friends CEPTAM 10 Admin and Allied Recruitment 2022 है, जिसके लिए फ्रेंड्स आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हैं वो आपकी 1000 प्लस वैकेंसीज हैं, जिनके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और इसमें ध्यान रखिएगा जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशंस आपकी हैं वो 7 दिसंबर 2022 को काउंट की जाएंगी। तो आपका जो भी क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, जो भी आपकी एलिजिबिलिटी है वो फ्रेंड्स 7 दिसंबर तक कंप्लीट होनी चाहिए। ओपनिंग डेट जो है फ्रेंड्स वो 7 नवंबर से 7 दिसंबर तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, एज लिमिट आपको देखने को मिल जाती है। तो आपके अकॉर्डिंग आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें आप अप्लाई कर सकते हैं। मल्टीपल पोस्ट के लिए अगर आपको आवेदन करना है तो आप मल्टीपल पोस्ट के लिए भी आवेदन यहाँ पर कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, अप्लाई करने से पहले जो आपकी नोटिफिकेशन है इसको ध्यान से चेक करें और Jobrasta डॉट कॉम पर ज़रूर विजिट करें। बात करते हैं अब इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो अप्लाई का लिंक है वो Jobrasta डॉट कॉम पर भी देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आप आ जाएंगे इसके ऑफिशियल पोर्टल पर, जहां से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं 7/11/2022 से। यहां पर देखिए सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो आप इस स्टेप पर क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको देना है नाम। तो फ्रेंड्स आपका जो फर्स्ट नेम है वो आपको यहाँ पर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो पूरा नाम आपका है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे और इसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई करने के बाद आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर और आपकी जो मेल आईडी है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है तो आप उसे एंटर कर सकते हैं, नहीं है तो आप इसे ब्लैंक छोड़ें। जिस पे भी आपको स्टार लगा मिलेगा ये आपको फिल करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपका नाम, मोबाइल नंबर और मेल आईडी ये एंटर करने के बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और यहाँ से रजिस्टर कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक आपको यहाँ पर मैसेज मिलेगा कि रजिस्टर आपका सक्सेसफुली हो गया है। आपकी मेल आईडी या जो यूज़र आईडी है वो आपकी मेल आईडी रहेगी और पासवर्ड आपकी रजिस्टर मेल आईडी पर सेंड कर दिया गया है। तो उस जो पासवर्ड जो आपके पास आया है वो डालकर और आपकी मेल आईडी डालकर आप यहाँ पर इसमें सबमिट इसे कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक मैसेज मिलेगा अपडेट पासवर्ड का। तो यहाँ पर आपको जो आपका करंट पासवर्ड है वो आपको देना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक न्यू पासवर्ड जनरेट करना होगा। न्यू पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो अल्फा न्यूमेरिकल होना चाहिए, मतलब उसमें आपके अल्फ़ाबेट भी हो और उसमें आपकी न्यूमेरिकल वैल्यू भी हो। तो आप कोई भी पासवर्ड जैसा भी आप बनाना चाहें वो पासवर्ड फ्रेंड्स आप यहाँ पर बनाएंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आप इस सिक्योरिटी कोड को फिल करने के बाद यहाँ से फ्रेंड्स इसे अपडेट कर देंगे। अपडेट करने के बाद आपका फ्रेंड्स जो पासवर्ड है वो फ्रेंड्स अपडेट हो जाएगा। क्लिक here to proceed पर क्लिक कीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले एक ऑप्शन है आपका न्यू एप्लीकेशन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। इनमें से आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। आप मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें तो मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई आप कर पाएंगे। जो डैशबोर्ड आपके सामने ओपन होता है वहीं पर ही आपको न्यू एप्लीकेशन करना होगा। इसमें फ्रेंड जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो आप फुलफिल करते हैं नहीं करते हैं वो आपको बताना है। Category general, EWS, OBC, SC, ST जो भी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं ओबीसी से आपको फॉर्म को फिल कर कर दिखाऊंगा क्योंकि यहाँ पर जो कास्ट डिटेल है वो आपको फिल करनी है। आपका फ्रेंड सर्टिफिकेट नंबर क्या है, डेट ऑफ इशू क्या है सर्टिफिकेट की, इसके बाद सब कास्ट आपकी क्या है, तो आपकी जो जाति है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। तो ये फ्रेंड्स आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे और आपके जो कास्ट सर्टिफिकेट है उसमें ये मेंशन होता है। इसके बाद फ्रेंड्स स्टेट आपको बताना है कि आपका जो सर्टिफिकेट है किस स्टेट से इशू हुआ है। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स इनमें से आपका कोई भी ऑप्शन एप्लीकेबल है तो आप उसकी जानकारी देंगे। आपके पीएच सर्टिफिकेट से रिलेटेड जानकारी आपको देनी होगी, नहीं है तो आप सिंपली नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो यस कीजिए और यहां से सेलेक्ट कर लीजिए, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन है तो यस कर सकते हैं, date of joining, date of discharge आपको बताना है, नहीं तो आप यहां पर भी नो करेंगे। इसके बाद डिसेबल डिफेंस सर्विस पर्सनल है तो आप यहां पर यस या नो कर सकते हैं। विडो या डिवोर्सी वुमन है तो आप यस या नो कर सकते हैं। आप स्पोर्ट्स पर्सन है तो आप यहां पर यस या नो कर सकते हैं। ऐसे ही जम्मू एंड कश्मीर के निवासी हैं इस टाइम के दौरान तो आपको यस या नो करना होगा। गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो आप यहां पर यस या नो कर सकते हैं। कोई भी एक आईडी प्रूफ आप यहां से सेलेक्ट कर लेंगे। उस आईडी प्रूफ का फ्रेंड्स यहां पर जो डिटेल्स हैं वो आपको प्रोवाइड करनी होगी। इसमें फ्रेंड्स सबसे पहले है सर्टिफिकेट ऑफ एलिजिबिलिटी, तो यहाँ पर ये सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर देना है आपके विजिबल मार्क्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन। तो आपका कोई भी कट का निशान, कोई मोल, कोई बर्न का निशान है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो आप नो मार्क की एंट्री कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स आधार कार्ड क्योंकि सेलेक्ट किया है तो ये ऑप्शन एप्लीकेबल नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस में भी नहीं है, पैन कार्ड में भी फ्रेंड्स ये ऑप्शन नहीं आता, पासपोर्ट में भी नहीं आता। पर आप यहाँ पर any other voter ID select करेंगे तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डिटेल्स को मेंशन करना होगा। ऐसे ही फ्रेंड्स आधार कार्ड की डिटेल्स आपको मेंशन करनी होगी। बाकी फ्रेंड्स ये नीचे वाला जो ऑप्शन है ये आपके यहाँ पर डिसेबल ही रहेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो हाइट है वो आपको देना है, आपकी हाइट कितनी है वो, उसके बाद आपका जो वेट है वो कितना है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। सेंटर आपको देना है आपके एग्जाम का, आप कहाँ पर अपना सेंटर लेना चाहते हैं, तो तीन सेंटर्स आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर सेंटर्स की लिस्ट मिल जाती है, सेंटर्स चूज कीजिए। इसके बाद है डीओबी, तो आपका डेट, मंथ एंड ईयर वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, आपका फ्रेंड्स फादर नेम क्या है और मदर नेम क्या है ये आपको देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके एड्रेस का, ये है फ्रेंड्स आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। तो आपका फ्रेंड्स जो भी कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है जहां पर आप प्रेजेंट में रहते हैं वो आपको देना है। आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका स्टेट, आपका पिन कोड, अगर ये सेम है तो आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे। आपकी जानकारी फ्रेंड्स जो पब्लिश करने की आप यहाँ पर अनुमति देते हैं नहीं देते हैं, आप उसके बारे में जानकारी प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद डाटा को वैलिडेट करेंगे। वैलिडेट का फायदा यह है कि अगर कोई भी गलती आपने छोड़ी होगी फॉर्म में तो वो आपको उस ऑप्शन पर बताएगा कि ये आपका एरर है, उस एरर को आप सही कर लें। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे हमने सिटी या विलेज यहाँ पर एंटर नहीं किया, तो आप यहाँ पर जो भी सिटी या विलेज है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही आपका ये ऑप्शन हटेगा, मतलब जो एरर है वो हटेगा, उसके बाद आप इस डाटा को वैलिडेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए वेरीफाइड होने के बाद आप इस डाटा को सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद है क्वालिफिकेशन, तो सबसे पहले टेंथ का आपको यहाँ पर रोल नंबर देना है, आपके इंस्टीट्यूट का नाम आप दे सकते हैं या फिर बोर्ड का नाम आप दे सकते हैं। आपके उत्तीर्ण होने का वर्ष कौन सा है, तो डेट, मंथ एंड ईयर वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना होगा। ये देने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है कुल मार्क्स और यहाँ पर है आपके अधिकतम मार्क्स। सीजीपी है तो आप सीजीपी की एंट्री कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स जानकारी जो है वो आपको आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर एंटर करनी होगी। अगर आप मार्क्स की एंट्री करना चाहें तो मार्क्स की एंट्री कीजिए, परसेंटेज की एंट्री करना चाहें तो परसेंटेज की आप एंट्री कर सकते हैं और यहाँ पर आपको परसेंटेज मेंशन करनी है। ऐसे ही फ्रेंड्स आपका जो टेन प्लस टू है इसमें आपके पास जो सब्जेक्ट है वो कौन सा है, तो आप चाहें तो फ्रेंड्स इस तरह से आपकी जो सब्जेक्ट्स हैं उसकी एंट्री कर सकते हैं। एक एक सब्जेक्ट आप यहाँ पर एंटर कर देंगे, या फ्रेंड्स आप यहाँ पर चाहें तो आपकी जो स्ट्रीम है वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो आपकी स्ट्रीम यहाँ पर देने के बाद सेम आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपका रोल नंबर, आपके बोर्ड का नाम, ड्यूरेशन आपके कोर्स की कितनी है वो आपको देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देना है पासिंग का आपका कि कब आपने इसको पास किया है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपके नंबर्स की एंट्री करनी होगी। ये एंट्री करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलता है आपके अतिरिक्त योग्यता का कि कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी जानकारी देंगे, नहीं है तो आप डायरेक्टली इसे वैलिडेट करके सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स पोस्टिंग का ऑप्शन है, तो आप पोस्टिंग कहां पर लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले जिस पे भी आप यहां पर चूज करेंगे वो ऑटोमेटिक यहां पर आ जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए पोस्टिंग के लिए आपको जो जगह यहाँ पर दी गई है वो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस देनी होगी। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी प्रेफरेंस जिस भी तरीके से आप यहाँ पर देना चाहें वो प्रेफरेंस आप यहाँ पर दे सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स जब अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पर प्रेफरेंस दे देंगे, इसके बाद आप यहाँ से डाटा को वैलिडेट करेंगे। वैलिडेट करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज और ध्यान रखिएगा, आपसे कहा गया है please choose all the posting preference. तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो भी प्रेफरेंस है वो सारी चूज करनी होगी, तभी आपका ये वैलिडेट होगा और उसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट कर पाएंगे। इसके बाद है आपका देखिए डॉक्यूमेंट्स अपलोड। तो फोटोग्राफ आपको अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, आपका टेंथ का जो सर्टिफिकेट है एज प्रूफ के तौर पर वो आपको अपलोड करना है, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर फोटो का जो साइज है वो आपको दिया गया है, आपको सिग्नेचर का साइज, आपके दसवीं की मार्कशीट और आपकी जो अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता होगी उसका साइज आपको दिया गया है। जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे, गिवन साइज में आपको ये अपलोड यहाँ पर करना होगा। तो इसके लिए फ्रेंड्स आप यहाँ पर ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये अपलोड करने के बाद आप चाहें तो यहाँ से प्रीव्यू चेक कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स डाटा को सेव एंड नेक्स्ट आप यहाँ से कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपको प्रीव्यू मिलेगा। प्रीव्यू में फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर फोटो को कंफर्म करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे सिग्नेचर को कंफर्म करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप I agree पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ से फाइनल सबमिट कर देंगे। फाइनल सबमिट करने के बाद इसे ध्यान रखिएगा आप कोई भी एडिट नहीं कर सकते। इसलिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो एक कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एंटर करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे। आपके सामने फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका पेमेंट फॉर्म है या बिल डेस्क है ये ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा आपको वेट करना है। जैसे ही आपके सामने बिल डेस्क ओपन होता है, यहाँ पर आप चाहें तो डेबिट या क्रेडिट कार्ड यूज कर सकते हैं, भीम यूपीआई यूज कर सकते हैं या फ्रेंड्स आप नेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं। तो इनमें से कोई भी एक ऑप्शन के थ्रू अपने पेमेंट को आप कंफर्म कर लेंगे। तो फ्रेंड्स जैसे ही आपका पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट होगा या वेरीफाई होगा, उसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए यहाँ पर जो फॉर्म है वो कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप प्रिंट एप्लीकेशन कर सकते हैं और अपने प्रिंट आउट को निकाल कर या सेव कर कर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की कैसे आप DRDO की न्यू Recruitment Notification का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.